रोहित शेट्टी बॉलीवुड के एक ऐसे डायरेक्टर जिनके पिटारे से फ्लॉप मूवीज तो कभी निकली ही नहीं है, क्योंकि इस बंदे ने जो भी मूवीज दी हैं भाई साहब फुल ऑन एंटरटेनमेंट से भरी हुई। और उन्हीं मूवीज में से एक मूवी है बॉलीवुड के किंग खान की मूवी chennai express भी, जिसकी स्टोरी आज मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए बिना टाइम गवाए आइए chennai express की मूवी स्टोरी जानते हैं। तो दोस्तों ये स्टोरी शुरू होती है मुंबई में रहने वाले 40 साल के कुंवारे राहुल से, जो एक मिठाई वाला है। क्योंकि जब राहुल 8 साल का था तो उसके पेरेंट्स की मौत एक कार एक्सीडेंट में हो गई थी, जिसकी वजह से राहुल का पालन पोषण उसके दादा दादी बिशंबर हलवाई और नीतू ने किया था। और क्योंकि उसके दादाजी का ही इन मिठाइयों का बहुत बड़ा बिजनेस होता है, जिसको राहुल ही आगे चला रहा होता है। और राहुल के दादाजी राहुल की पर्सनल लाइफ में बहुत ही ज़्यादा इंटरफेयर करते हैं, क्योंकि जब भी राहुल किसी लड़की के साथ अपनी सेटिंग करने जा रहा होता है कि तभी उसके दादाजी हमेशा बीच में आ जाते हैं और राहुल की सेटिंग होते होते रह जाती है। और इसी की वजह से राहुल 40 की उम्र में भी कुंवारा है। तब फिर राहुल के दो दोस्त बॉबी और बमन राहुल के साथ मिलके गोवा घूमने का प्लान बनाते हैं। लेकिन राहुल के दादाजी के 100वें जन्मदिन पर जब दादाजी अपने फेवरेट क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को टीवी पर खेलते हुए देख रहे होते हैं तो सचिन के 99 पर आउट होते ही दादाजी एकदम शॉक हो जाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। तब फिर दादाजी का अंतिम संस्कार करने के बाद दादी राहुल को बताती है कि दादाजी चाहते थे कि उनकी आधी अस्थियां गंगा में बहा दी जाएं और आधी अस्थियां तमिलनाडु के रामेश्वरम में। और दादी राहुल से कहती है कि वो रामेश्वरम जाके दादाजी की आधी अस्थियों को विसर्जित कराए। और क्योंकि राहुल गोवा जाना चाहता था इसलिए वो बेमन से रामेश्वरम जाने के लिए दादी को हाँ कह देता है। लेकिन राहुल के दोस्त बॉबी और बमन राहुल से कहते हैं कि गोवा के समुद्र का पानी फ्लो करता हुआ रामेश्वरम ही जाता है, इसलिए उसे अस्थियों को गोवा में ही बहा देना चाहिए। और राहुल इसके लिए मान भी जाता है और अपनी दादी को विश्वास दिलाने के लिए कि वो रामेश्वरम ही जा रहा है, इसलिए राहुल chennai express की टिकट को बुक कराकर दादाजी की अस्थियों का कलश लेके अपनी दादी की आंखों के सामने ही chennai express में चढ़ जाता है। क्योंकि राहुल ने अपने दोस्तों के साथ बीच रास्ते में कल्याण जंक्शन नाम के स्टेशन पर उतरकर वहां से गोवा जाने का प्लान बना रखा होता है। लेकिन जब कल्याण जंक्शन स्टेशन आता है तो राहुल बिना अपने दादाजी की अस्थियों का कलश लिए ट्रेन से उतर जाता है। पर राहुल को जैसे याद आता है वो तुरंत ट्रेन में जाकर कलश उठा लेता है। पर तभी ट्रेन धीरे धीरे चलना शुरू हो जाती है और राहुल ट्रेन से उतरने ही वाला होता है कि तभी वो देखता है कि ट्रेन में चढ़ने के लिए भागते हुए एक लड़की आ रही होती है और राहुल उसे ट्रेन में चढ़ने में मदद करता है और उसे ट्रेन में चढ़ा के राहुल ट्रेन से उतरने ही वाला होता है कि तभी एक आदमी भी ट्रेन में चढ़ने के लिए भागता हुआ आ रहा होता है और राहुल उसे भी ट्रेन में चढ़ने में मदद करके उसे ट्रेन में चढ़ा देता है। और ऐसे करके तीन आदमी और ट्रेन में चढ़ने के लिए आ रहे होते हैं और राहुल उन्हें भी ट्रेन में चढ़ा देता है। और इसी चक्कर में राहुल की ट्रेन कल्याण जंक्शन से निकल जाती है और राहुल का स्टेशन मिस हो जाता है। तब राहुल उन चारों आदमियों से कहता है कि उन लोगों की वजह से वो अपने स्टेशन पर उतर नहीं पाया, लेकिन वो लोग राहुल को डरा धमका देते हैं। तब वो लड़की जिसकी राहुल ने ट्रेन में चढ़ने में मदद करी थी उसका नाम मिनम्मा होता है और वो राहुल के सामने वाली सीट पर ही बैठी होती है और वो चारों आदमी भी राहुल और मिनम्मा के साथ वाली सीटों पर ही बैठे होते हैं। तब राहुल हिंदी फिल्मों के गाने गाकर मिनम्मा के साथ फ्लर्ट करना शुरू कर देता है और क्योंकि मिनम्मा और वो चारों आदमी साउथ इंडिया से होते हैं इसलिए उन चारों आदमियों को हिंदी नहीं आती, इसलिए उन्हें वो गाने समझ नहीं आ रहे होते। पर क्योंकि मिनम्मा को हिंदी आती है इसलिए वो भी हिंदी में गाने गाना शुरू कर देती है, जिन गानों के जरिए वो राहुल को बताती है कि ये चारों आदमी उसको किडनैप करने की कोशिश कर रहे हैं और ये जानकर राहुल हैरान रह जाता है। तब राहुल चोरी छिपे मिनम्मा को अपना मोबाइल देता है जिससे कि मिनम्मा अपने दोस्तों को कांटेक्ट कर सके, लेकिन मिनम्मा के कॉल करने से पहले ही वो चारों गुंडे मिनम्मा से मोबाइल छीनकर ट्रेन से बाहर फेंक देते हैं, जिसकी वजह से राहुल उन चारों गुंडों पर बहुत गुस्सा होता है। लेकिन वो चारों गुंडे अपने साथ लाए हथियारों से राहुल को डरा धमका के बैठा देते हैं। तब वहां टीसी आता है और राहुल टीसी को उन्हीं गानों के जरिए बताने की कोशिश करता है कि ये चारों गुंडे हैं और वो मिनम्मा को किडनैप करके लेके जा रहे हैं और ये जानकर टीसी उन चारों को ट्रेन से उतरने के लिए कहता है, लेकिन टीसी उन चारों गुंडों पर कोई एक्शन ले पाए उससे पहले ही वो चारों टीसी को उठाकर ट्रेन से बाहर फेंक देते हैं और राहुल ये देखकर हैरान रह जाता है। तब फिर इस सफर के दौरान राहुल मिनम्मा से पूछता है कि ये सारे कौन हैं और तुम्हें क्यों किडनैप करके लेके जा रहे हैं। तब मिनम्मा राहुल को अपना पूरा इंट्रोडक्शन देती है जिसमें वो बताती है कि उसका पूरा नाम मीना लोचनम अड़गसुंदरम है और उसके पिता दुर्गेश्वर अड़गसुंदरम तमिलनाडु के कुंभन गांव के एक बहुत बड़े डॉन हैं और ये जो चारों आदमी उसको किडनैप करके लेके जा रहे हैं वो उसके कजन ब्रदर्स हैं जो उसको उसके पिता के कहने पर वापस कुंभन गांव लेके जा रहे हैं, क्योंकि मिनम्मा के पिता और ज्यादा पावरफुल बनने के लिए मिनम्मा की शादी जबरदस्ती थंगबली नाम के एक आदमी से करवाना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो घर से भाग रही थी। तब फिर chennai express पहुंचती है कुंभन गांव के रेलवे स्टेशन, जहां मिनम्मा अपने पिता के गुस्से से बचने के लिए उनसे ये कह देती है कि वो राहुल से प्यार करती है, इसीलिए वो उसके साथ भागी थी। और क्योंकि मिनम्मा और उसके पिता तमिल में ये सारी बातचीत कर रहे होते हैं इसलिए राहुल को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है, इसलिए राहुल मिनम्मा के कहे अनुसार सिर्फ हाँ हाँ में अपनी मुंडी हिला रहा होता है, जिसकी वजह से सबको ये कंफर्म हो जाता है कि मिनम्मा जो कुछ भी कह रही है वो सच कह रही है। और ये जानकर सारे लोग बहुत खुश हो जाते हैं और वो राहुल को बहुत खुशी से कुम्बन गांव लेके जाते हैं। और कुंभन गांव में मिनम्मा की फैमिली राहुल का बहुत अच्छे से स्वागत करती है और वहां राहुल की शमशेर नाम के एक पंजाबी पुलिस वाले से काफी अच्छी जान पहचान हो जाती है।
तब फिर मिनम्मा के घर थंगबली आता है, जहां मिनम्मा के पिता उसे बताते हैं कि मिनम्मा इस राहुल नाम के लड़के से प्यार करती है और वो इसी के साथ भागी थी। तब थंगबली राहुल के पास आके तमिल में उसे एक चैलेंज देता है, जिसमें वो राहुल से कहता है कि रात को दोनों में फाइट होगी, जो जीतेगा वो मिनम्मा से शादी करेगा। और क्योंकि राहुल को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है, इसीलिए वो जोश जोश में इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है। लेकिन जब वो पुलिस ऑफिसर शमशेर राहुल को हिंदी में थंगबली के चैलेंज के बारे में बताता है तो राहुल हैरान रह जाता है, जिसकी वजह से राहुल उसी रात फाइट शुरू होने से पहले ही वहां से भाग जाता है और पुलिस ऑफिसर शमशेर की मदद से वो एक जहाज में छिप जाता है। और जब अगले दिन राहुल उस जहाज में सो के उठता है तो वो देखता है कि जहाज समुद्र में है, जिसमें स्मगलर्स ड्रग्स की स्मगलिंग करके इंडिया से श्रीलंका जा रहे होते हैं। पर तभी उस जहाज पर इंडियन पुलिस हमला कर देती है और राहुल के साथ साथ सारे स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लेती है, क्योंकि पुलिस को राहुल भी एक स्मगलर लग रहा होता है। लेकिन जब राहुल उन्हें बताता है कि वो कुंभन गांव से भागकर यहाँ फंस चुका है, इसीलिए वो पुलिस वाले राहुल को वापस कुंभन गांव छोड़ देते हैं, जहां पर मीनम्मा की शादी थंगबली से चल रही होती है। और क्योंकि वहां राहुल की जान पर बनाती है, इसलिए राहुल तुरंत वहां खड़े एक गुंडे से चाकू लेकर मीनम्मा को उस चाकू की नोक पर लेकर सबके सामने से वहां से निकल जाता है। और क्योंकि मीनम्मा भी इस शादी से खुश नहीं थी, इसीलिए वो भी भाग के बहुत खुश होती है। तब मीनम्मा राहुल के साथ किसी दूसरे गांव में जाती है, जहां मीनम्मा वहां के सब लोगों को बताती है कि राहुल उसका पति है और उन दोनों ने भाग के शादी की है, और क्योंकि उनके घर वाले इस शादी से खुश नहीं थे, इसीलिए वो भागकर यहाँ आए हैं। और मीनम्मा की इस कहानी को सुन के सारे गांव वाले मीनम्मा और राहुल को अपने गांव में रखने के लिए मान जाते हैं। तब फिर देखते ही देखते मीनम्मा और राहुल की नज़दीकियां बढ़ने लगती हैं और मीनम्मा को राहुल से प्यार हो जाता है। लेकिन एक दिन थंगबली मीनम्मा और राहुल को पकड़ने के लिए उस गांव में पहुंच जाता है, लेकिन गांव वाले मीनम्मा और राहुल का जमकर साथ देते हैं और थंगबली को मीनम्मा और राहुल को पकड़ने से रोकते हैं, जिसकी वजह से राहुल और मीनम्मा तुरंत उस गांव से भाग जाते हैं। और कई दिनों तक इधर उधर भागने के बाद राहुल एक दिन रामेश्वरम जाके अपने दादाजी की आखिरी इच्छा के अनुसार उनकी अस्थियां वहां विसर्जित कर देता है। और रामेश्वरम से वापस आते वक्त राहुल को भी ये महसूस होता है कि उसे मीनम्मा से प्यार हो गया है। पर क्योंकि मीनम्मा के चेहरे पर अपने घर वालों को छोड़कर जाने का दुख होता है, इसलिए राहुल मीनम्मा को कुंभन गांव वापस ले जाता है और वहां जाके राहुल मीनम्मा के पिता दुर्गेश्वर अड़गसुंदरम से कहता है कि उन्हें मीनम्मा की इच्छा के विरुद्ध उसकी शादी नहीं करनी चाहिए। और इन्हीं बातों के बीच राहुल ये भी कह देता है कि वो मीनम्मा से प्यार करता है, लेकिन तभी वहां पर थंगबली आता है और मीनम्मा के पिता थंगबली को इस बारे में सब कुछ बताते हैं, जिसके बाद राहुल और थंगबली में लड़ाई होती है, जिस लड़ाई में पहले जीत तो थंगबली रहा होता है, लेकिन अपने प्यार की पावर को जिंदा रखने के लिए राहुल थंगबली से बाद में ऐसे लड़ता है कि थंगबली को हरा देता है, लेकिन राहुल थंगबली को जान से नहीं मारता, छोड़ देता है, जिसकी वजह से थंगबली और मिनम्मा के पिता का हृदय परिवर्तन हो जाता है और वो ये मान लेते हैं कि राहुल मिनम्मा से सच्चा प्यार करता है और उसका दिल बहुत बड़ा है। और राहुल मिनम्मा गले मिलते हैं, जिसके बाद वॉइस ओवर में कहा जाता है कि इस देश में 1635 भाषाएं हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी भाषा है वो प्यार की भाषा है। और राहुल इस सारी जर्नी का क्रेडिट अपने दादाजी को देता है, जिसके बाद इस स्टोरी का दी एंड यहीं हो जाता है। और इसी एंडिंग के साथ लोगों को रोहित शेट्टी यूनिवर्स की एक्शन, थ्रिल और कॉमेडी से भरी इस शानदार जर्नी का मजा लेने को मिलता है, जिस मजे को लेकर मजा ही आ जाता है। तो दोस्तों ये थी मूवी स्टोरी इस chennai express की, एंड आई होप आपको मेरा ये मूवी स्टोरी explanation पसंद आया होगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे रखें, क्योंकि जैसे ही मैं कोई और बढ़िया वीडियो डालूं उसको नोटिफिकेशन सीधा आप ही के पास तो जाए। और दोस्तों अगर मुझसे कोई भूल चूक हो गई हो तो मुझे अपना भाई समझ के माफ़ कर दीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। बाय।